बे सहारा मजदूर सडकों पर दर-दर की ठोकरे खा रहे हैं और आप उनके आतम सम्मान और आजीविका को रोंदे जा रहे हैं निर्मला जी, आदर्णिय मोदी जी, क्या मजदूर की बेबसी अब आपको ड्रामे बाजी लगती है? सेकडो हज़रो किलो मीटर पाउं में छाले लिए, नंगे पाउं तूटी हवाई, चपपल के साथ चलने वाला मजदूर आपको ड्रामे बाज लगता है? भूखे, प्यासे, बगैर रोटी और दवाई के साथ चलने वाला मजदूर आपको ड्रामे बाज लगता है? पेट पर समान उठाए, पेट पर बच्चा उठाए, चलने वाला मजदूर हमारे भाई और बेहन अब आपको ड्रामे बाज लगते हैं? एक सो पैंतिस जिंदेगियां मजदूरों की लील लई गई, परंतु ये आपको ड्रामे बाज लगते हैं, देश के मजदूरों, श्रमिकों, कामगारों का अपमान मत कीजिए, ये घोर अपमान है, ये देश आपको माफ नहीं करेगा, सम्मेदन हीन, सूद खोर और साहुक सरकार को, निर्मला जी को और मोदी जी को आगे बढ़कर, देश के श्रमिकों, मजदूरों और कामगारों से माफी मांगनी चाहिए, राहूल जी उनका दर्द बाटने गए थे, अगर दर्द बाटना अपराद है, तो हम ये बार बार करेंगे, क्या गुंगी, बहरी सरकार को मजदूरों की पीड़ा और व्यथा से अवगत कराना अपराद है, अगर ये अपराद है, तो कॉंग्रेस पाल्टी और राहूल गांधी ये अपराद बार बार करेंगे, हम मोदी जी की तरह ड्रामे बाज नहीं, जो जब वोट चाहिए हो, तो मजदूरों के पामध होत मोदी जी, निर्मला जी, इस देश का मजदूर आपसे हुंकार हुंकार कर कहता है, चितकार कर कहता है, आपने अपमान किया है इस देश के मजदूर कामगार और श्रमिक का, फोरण उन से माफी मांगिए